नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए Madhya Pradesh में अगस्त के पहले सरकारी प्राइवेट स्कूल खुलने के आसार नहीं है। कुछ दिनों पहले भी ऐसी खबरें थी कि जून माह में स्कूल नहीं खोले जाएंगे क्योंकि कोरोना का खतरा अभी भी बरकरार है। अब जो स्थिति है, जो खबरें सामने आ रही हैं, उसमें यह है कि अगस्त माह तक ये स्कूल नहीं खुलेंगी। तीसरी लहर नहीं आई और हालात अगर सामान्य रहते हैं तो अगस्त में स्कूल खोले जा सकते हैं। इसे लेकर सरकार ने स्कूल संचालक, एक्सपर्ट से बात की, जिसमें समान रूप से यही निकल कर आया कि जुलाई के आखिरी तक स्कूल नहीं खोलने चाहिए, क्योंकि अगर जुलाई के आखिरी तक स्कूल खोले जाते हैं तो कहीं ना कहीं बच्चों पर ज़्यादा खतरा रहता है। वैसे मंत्री समूह अपनी रिपोर्ट तीन दिन में तैयार कर लेंगे। स्कूल खोलने को लेकर तमाम ये रिपोर्ट तैयार हो रही है। राज्य सरकार इस पर गंभीरता से विचार कर रही है कि जुलाई अंत तक कोई स्कूल न खोले जाएं। वैसे भी अभी किसी तरह की परीक्षा का दबाव नहीं है। दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं रद्द हो गई हैं और बाकी जो परीक्षाएं हैं वो ऑनलाइन ही आयोजित की जा रही हैं। सभी तरह के स्कूलों में पंद्रह जून से एडमिशन देने के साथ ऑनलाइन कक्षाएं फिर से चालू करने की अनुमति देने के पीछे भी यही कारण है कि बच्चों में संक्रमण का खतरा ना बढ़े। शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार ने कहा है कि वैसे इस बार सरकार पावर डेलीगेट करने जा रही है। पहले राज्य स्तर पर फैसले होते थे, अब कोरोना संक्रमण के हालात जिले और स्कूल में मौजूद संसाधनों के आधार पर निर्णय होंगे। इसके लिए अधिकार कलेक्टर और जिला क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी को दिए जा सकते हैं। कमेटी से कहा जाएगा कि वह अपने यहाँ के शिक्षाविदों, एक्सपर्ट और स्कूल संचालकों से चर्चा कर कर ही फैसला करे कि आगे स्कूल खोलने को लेकर आगे स्कूल खोली जा सकती है या नहीं और बच्चों पर कितना खतरा है या नहीं। सरकार एक फॉर्मूला निकाल रही है जिसके अंतर्गत जहां न्यूनतम 50 प्रतिशत लोगों की पहले लोगों को पहले वैक्सीन लग गई हो और संक्रमण दर न्यूनतम स्तर पर हो, वहां स्कूल खोलने पर विचार किया जाएगा। ग्रामीण और दूर दराज के क्षेत्रों में ज़्यादा समस्या नहीं है क्योंकि वहां बच्चों की संख्या कम है, संक्रमण दर है और आ, संक्रमण दर कम है और डिस्टेंस भी पर्याप्त रहता है। विभाग के अफसरों का यह कहना है कि उनके लिए शहर के स्कूल खोलना चुनौतीपूर्ण है, वहां अधिक बच्चे हैं, इसलिए स्कूल वाइज फैसला करना पड़ेगा। उनकी ज़रूरत और परिस्थिति के अनुसार ही स्कूल खोलने की रणनीति बनेगी और मंजूरी दी जाएगी। सबसे पहले आपको बता दें कि शिक्षक और निजी स्कूल के संचालकों को बुलाकर उनसे तैयारी की बात की जाएगी और क्रमबद्ध तरीके से स्कूल खोले जाएंगे। पहला फोकस बारहवीं और दसवीं की क्लासेस से शुरू होगा, उसके बाद नौवीं और ग्यारहवीं की चालू करेंगे, इसके बाद छठवीं से आठवीं और सबसे आखिरी में पहली से पांचवीं की क्लासेस शुरू होंगी। इसमें इतना बदलाव हो सकता है कि नौवीं से बारहवीं तक की क्लासेस एक साथ चालू हो जाएं। Madhya Pradesh state advisory committee के सदस्यों ने सरकार को स्कूल खोलने के लिए इंतजार करने की सलाह दी है। वे चाहते हैं कि सरकार को ज्यादा से ज्यादा जगहों पर ट्रायल की अनुमति देनी चाहिए ताकि बच्चों के लिए जल्द से जल्द वैक्सीन उपलब्ध हो सके। पहली लहर में बुजुर्ग, दूसरी लहर में युवा संक्रमित हुए और इससे लगता है कि तीसरी लहर में बच्चे संक्रमित हो सकते हैं और यही आशंका भी जताई जा रही है। इसलिए बच्चों की सुरक्षा को देखते हुए अभी जुलाई माह के अंत तक स्कूल खोलने पर कोई फैसला नहीं लिया जा सकता है।